बाच्रों में पुराने टायर्ट से बना दिया वाश बिसन हैरान करने वाला जुगार्ड नमस्कार में रश्मी पांडे और आप देख रही है हापुड हल्चन खास खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल हापुड हल्चन रिसाइकलिंग का महत्व संकाली समिप एक जरूरत बन गया है प्लास्टिक के सामान ही नहीं रबर उत्पादकों की रिसाइकलिंग और पुनाहा उपयोग भी एक बहुत जरूरी आवशक्ता बन गयी है उद्योगपती हर्ष गोयंका ने एक पोस्ट शेयर की जसमें टायरों के पुनाहा उपयोग का एक अभीनब तरीका दिखाया गया है और इसमें इंटरनेट को काफी हैरान कर दी है ट्वीटर पर शेयर किया गया इस पोस्ट में वाश बेसन के एक तस्वीर भी शामिल है बेसन की बोड़ी टायर से बनी है साथी अंडाकार आकार के दरपण का फ्रेम भी एक टायर से बना है तस्वीर में एक और आकर्षप चीज पानी का नल है जो कि ग्यास स्टेशन उपर इंदन भणने के लिए उपयोग किये जाने वाले आउट लेट से बनाए ट्विपल टायरों की चतर उपयोग से काफी प्रभावित हुए और कमेंट्स किये गए है कि ट्रेन की बातरूम में इसका उपयोग कैसे किया जाना चाहिए कई लोगों ने बताया कि सामिगरी कम जंग के लिए प्रवण होगी और वास्तव में एक बहुतर विकल्प एक ट्वीटर यूजर ने लिखा ये बहुत ही रचनात्मक है दूसरे ने लिखा बहुत पर्यावरण के लिए अनुकूल हाला कि एक ने बताया कि टायर जलनशीर उपात है और इन्हें साब्धानी स्तिस्तिमाल किया जाना चाहिए बरहार आपकी क्या राय है कमेट में जरूर बताएं और देखते रही हापुल हल चल